तो हुठार धूब कापी त्यज है और निकालते हैं क्योंकि ढूबिछिधर से और रास्ता यह देख सकते हैं प salads also walk तूब गाओं का रास्ते से रहे होते हुठ है फिर मेन रोट के रास्ते पचलें reinforce है तो वेलीग पूरा है है और चलिए फिर आगे चलते हैं तो इस सफर में यह मेरा सफर देखते हैं कॉन सा पार्ट है पार्ट फोर है यह यह fai चलिए इस वीडियो में तWORK बने रहेगा पूरे इस वीडियो में और वीडियों पसंदा यह ज्यूरत के जिएगा चलिए आया कष़ और जालो अगायों के रास्त के साथ है सफर तो एन सधर सीधे चलतें यहां पर एक पुल को तो इदर से ही चलते हैं ओधर प्रो Mix M वीधा सूछाना है तो देखते हैं आगर का रास्ता ईदर से है तो उधर से ही चलते हैं और देखेंगे रास्ता इदर कैसा है तो इदर से चलेंगे और काफी अच्छा रास्ता है इदर का भी जो रिफरिंच प़ुदे हैं और गहां में जाने के लिए एक रास्ता तो इसमें दिखनाते हैं सब्सक्राइए 10 सकते हैं और यहां से सीधे चलना मेंडोड आएगा इसके बाद इतो गाउंकर रास्ता है यहां पर सबसे ज्यादा पेड़ पौदे हैं सी समखें और गन्य की ख्यती धान की ख्यती काफी ज्यादा हुए इदर चलिए यहां सागे चलके देहलाते हैं आपनों आया का शक्तर त जो कि इस रास्ते पे सुबह का टाई में लड़के लोग पढ़ने के लिए जा रहे हैं और यह गाउं के रास्ते से होते हुए चलेंगे हम आगे देखते हैं कौन सा रास्ता मिलता है किधर का तक इतना दूरी पर मेंड रोड है मेंड रोड का साथ चलेंगे तो आये का सफ अपर जास्ते से यूद्म मिलेगा थी थो की चलिए दिखलाते हैं इसको सड़क किनारे यह द देख सकते हैं इधर तालाब ​​ में पाने लगा हुआ है इधर पूरा खेती पूरा आगल गाहा है तो गाहां पार करकर निकलते हैं वो यहां पर एक शकूल है देख सकते हैं यहां से इस गाण से महयां हो दर जो इसकूल है तो काफी प्रानदा इसकूल है और इधर रास्ता एक देख सकते हैं इधर क्या है चले इधर इस्कूल देख सकते हैं आप लोग और काफी अच्छा इस्कूल है यहाँ का वो की ठीक ठाक है और इधर से निकलते हैं आगे और इधर पानी लगा गए खेते में देख सकते हैं कितना बड़ा खेते इधर और काफी ज्यादा धान की खेती है इधर देख सकते हैं आप लोग तो सबसे अच्छा धान की खेती इधर पूरा खेतों में यहाँ से देख सकते हैं तो इधर का रास्ता है इधर से चलते हैं आगे और इधर सबसे ज़्यादा आप लोगों को गाहों का रास्ता देखने के मिलेगा क्योंकि अभी जो है धूप हो चुका है थोड़ा धूप है और इधर यह दिख रहा है कि चारों तरफ खेत है और खेते में पानी लगी होई है तो गर्मी भी काफी जादा होने लगे भी सात बच कर चाले सुनट हो रहा है तो जल्दी जल्दी से चलना है इधर और जल्दी से पहुंग जांगा होस्टल पे तो खाना मिल जाएगा नहीं तो खाना भी नहीं मिलेगा तो कितना जल्दी है इधर से चलते हैं आगे और आय इट भाठ्था है जो काफी फेमस है तो इधर से चलते हैं आगे और इधर पुरा गाउं का ही रास्ता है तो आगे चनल लगवाल आगे देख लाएंगा आप लोग को अधर है कि इतना दोरी पर है एक बगीचा है इधर पारी लगा हुआ है देख सकते हैं और इधर पुली भी तुटा हुआ है यह इत बाठ्था जो काफी आचा है काँ अचाहे माटी ओटी सब है इदि पर आचा थोड़ी है और तलाब और तलाब के पाश यहां पे घर है और घर के पास बागीचा यह देख सकते हैं तो इसी रास्ते से चलते हैं आगे और आगे निकलते हैं यह मंदिर है तो चलिए मंदर का गेड़ तो खुला ही नहीं है तो मंदर कैसे देखा हूँ बाहर से काथ देख सकते और चलते हैं यहां से आगे इस जंगल में मंदिर है यह भोलाजी का मंदिर है संकरवान्जका इधर बगीचा भी है और यह रास्ता है गाँओ का तो इधर से ही चलेंगी इस गाहों के रास्ते को पार करते हुए फिर आव यहां पर मेंडरोड तो इस मेंडरोड के साथ आगे निकलते हैं अगर यहां पर जो रास्ता है काफी इधर का रास्ता खराब है और उतना ज्यादा अच्छा नहीं है अगर देख सकता है रास्तो इधर का जो रास्ता है काफी ठीट ठाक नहीं है और यह देखिए इधर पेन पवधे खेत इधर सबसे जादा देख रहे हैं जहां तक आप लोग की नजर जा रही है पूरा इधर खेती खेत है और यह रास्ता है जो जाता है सीधे देखते हैं कितना दोरी पर है यह रास्ता तो इधर से चलेंगे और अग्यार सीध स्थे चलकर देखलाते हैं किस-किस रास्ते सो भूम कर गया है पर आप लिओ खो आगे और आयके रास्ता देखलाएंगे वारे देख सकते हैं जाँ बीचा रास्ते किनारे प्र बचने जब फ्डनगे अगे दिखते हैं लोकैशन है इसे पढ़र ना पांगे मिम्टर दूरी पर तो पांच किलमेटर से 5-10 किलमेटर सफर का सफर और बचा है सफर में मैं अपने पहुंच जाएगा और फिर het यह सफर खतम हो जाएगा फिर अगले दिन एक नए सफर चालू करेंगा तो आज कई वीडियो पूरा देखिएगा तो इधर का जो रास्ता है तो इधर देख सकते हैं और यहां पसाइद एक मंदिर है कि मंदिर कि स्कूल तो चलिए स्कूल दिखलाते हैं यहां पर सब drastic खिनार यह देख्ते हैं गेट खुला है या गेट वन तो इधर अप लोग को तो एस जना से खूला हैस कि डेल खास ज़ाओ का नाम है देख सकते हैं आप इस ज्बप और फिर चलते हैं तो इधर का जो रास्ता है इधर है पूरा खेत और फिर इधर से आया का रास्ता तो काफी अच्छा है और इधर है पेड़ पो अधो वाला यहां पर एक पीपल का पीड है, जो मंदिर है, तो चलिए, मंदिर को दिखलाते हैं आप लोग के, यहाँ पर लिगा है स्रीडाम जान की मंदिर, तो चलिए, आज इस मंदिर को दिखला ही देते हैं, यहाँ पर है यह मंदिर, तो इस मंदिर के पास चलते हैं, अंदर दिखलाते हैं, गेट कि दुर्गा माता जी का मंदिर रहे था राधा स्री कृष्णा जी का है और अभी मैं राम जान की मंदिर आप लोगो दिख्वाया हूँ इस रोड पे यह रोड अगर सीधे इधर जाएंगे तो कुवेरा स्थार मंदिर बहुत मंदिर पड़ेगा तो उधर कभी चलेंगे तो आज की सफर में आप लोगों यह मंदिर देख्वाया है तो सभी मंदिर आप लोग देखेंगे तो कौन सा पार्ट पसंद आया है आप लोग जुरू बताएगा चलिए और यहां से आगे चल प्रूभाद आपड़ेगे तो कौन सत्क्राद आप लोगगों अपार यहां से पार्ट आप लोगों यहाद़से लोगों यहां सी, प्रफजटा रबताईगे तो आप लोगों ठाप लोगों फटों व्या है